परिवार में तो काड दे तो जाना नहीं चाहिए क्यूंकि आज कल आदमी जो है ना काड दे रहा है फॉमलेटी निभाने के लिए सादी के काड अगर कोई फैमली वाला देता है तो नहीं जाकर बुरा बनी है जाकर बुरा नहीं बनी है क्योंकि वो सोस्ता है कि जो आया है वो हमारे यहां खाने के लिए ही आया है तो मैं उसको 500 रुपया लिफाफा में डाल के देने से अच्छा है और इतना ताम ज्ञाम अपना काम हर्जा करके जाईए ठीक है इससे अच्छा है कि आप अपना घर में ही कुछ लाके खाईए चाय कुछ अच्छा बनाईए सादी का कोई काड दे तो जाईए ही नहीं क्योंकि मेरे साथ एक बार कुछ एक परिवार का आदमी था उकमीना पनी कर दिया उसके बाद हम कहीं से भी काड आता है हमको जाने में बहुत अजिब सा मन में फिलिंग होता है हम अखेले नहीं है क्योंकि हमको अपने बालवच्चे को भी देखते हुए कहीं आना जाना करना है क्योंकि हमको एक अपने से जादा आपने बालवच्चे के बारे में भी सोचना है इसलिए कहीं भी जाएंगे तो Full Family जाएंगे इसलिए कि कियूंकि हमको खाने पिने से जितना हमको सादा सुदी खाना अच्छा लगता है साधी बिवा में जाना तो हम बहुत अच्छा फिल करते थे पहले मगर मेरे साथ कुछ होज़ा हो गया बेहवार उस आदमी का नाम नहीं खोलेंगे वो आदमी बहुत कमीना टाइप का आदमी था ठीक है न वो माफी भी मांग लेगा तो माफी भी करने लाइक नहीं है एक दम का सुवर आदमी था काड दिया और काड देने के बाद बुलाया वहाँ पे और उसको लगा कि हम लोग आया है तो खाने के लिए उद्धिन हमको बहुत बहुत बढ़ा एक अनुभव हुआ कोई काड देता हम ले ले लेते हैं खुसी-खुसी पैर छुब लेते हैं परनाम कर लेते हैं और जाते ही नहीं है थोरा सब्दा जाओ साधी काड मिला जाओगे पाड़ी में खाना काने नहीं नहीं जाओगे क्यों नहीं जाओगा क्यों नहीं जाओगा क्यों नहीं जाओगा कुछ बात हुआ था ना कुछ बात हो गया था ना इसलिए नहीं जाते हो एक जगे साधी काड मिला था बार बार बोलें दर्सों को बहुत बारा सुवर आदमी था वो नाम नहीं खोलेंगे काड दे के बुला लिया था हम लोग फूल फैमली गया थे बहुत माम सम्मान के साथ मगर वो सला उकाद मेरा खूद का परस सागा भाई भी अगर काड देता है तो हम कुछ ना कुछ बहाना लगा देंगे कियोंकि हमको जाते हैं तो हमको दे थर-थर आने लगता है दर्सों को जय माता दी मेरे बात को बुरा नहीं मानियेगा और कहीं जाना है तो सोच विचार के जाएए